Good morning students. How are you all? I hope you all are fine and also concentrating on your studies. Today we'll do unit 4 lesson Storm in the garden. Garden के अंदर अचानक से तूफान आ गया। Let's start. Sunu Sunu the snail. ये जो स्नेल है बेटा, आप देख रहे हो पिक्चर में, ये स्नेल का नाम क्या है? सुनू सुनू। अब वो क्या कर रहा है? वॉज विजिटिंग his friends. वो अपने फ्रेंड्स को मिलने गया है। The ants. उसके फ्रेंड्स कौन है? ये जो आपको दिख रहे हैं ना, इसकी ऊपर चढ़ रहे हैं आंट्स, ब्लैक कलर के। आपके घर में भी आपने देखे होंगे या बाहर कहीं गार्डन में। तो सुनू सुनू जो स्नेल है वो किसका फ्रेंड है? आंट्स का। दे क्लाइम्ड ओवर हिम। वो स्नेल के ऊपर चढ़ गए। देखो दिख रहा है ना, यहाँ से ऊपर चढ़ रहे हैं। He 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 they climb under him. He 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 वो मस्ती कर रहे हैं, वो स्नेल के ऊपर चढ़ रहे हैं। Now next paragraph. Suddenly a great white light crash through the clouds. अचानक से क्या हुआ? बिजली चमकी। वाइट लाइट मतलब बिजली का चमकना। अभी जैसे बारिश पहले हो रही थी तो कितना थंडर होता था, बादल गरजते थे और बिजली चमकती थी ना, वैसे ही। Sunu Sunu quickly pulled in his head, pulled in his tail and sat very still. अब वो स्नेल जो है वो अपनी गर्दन अंदर कर ली उसने और चुपचाप वहीं पे वो बैठ गया। अब नेक्स्ट पेज बेटा। Outside the sky grew dark and the crows flew past. का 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 का। अब बाहर जो है वो कैसा हो गया? बारिश आने के आने से पहले कैसे कलर के क्लाउड्स हो जाते हैं, बादल हो जाते हैं, एकदम डार्क कलर के हो जाते हैं ना, वैसे ही हो गए। और जितने भी क्रोज हैं, कौवे हैं, वो सारे उड़ गए। और क्या, क्या बोला उन्होंने? क्रोज क्या बोलते हैं? काव काव का काव। Next, oh but where were the ants. अब वो सोच रहा है कि ओहो मेरे फ्रेंड आंट्स कहाँ गए। Sunu Sunu stuck out his feelers and looked for them. अब वो थोड़ा सा बाहर आया अपने आप में से और उनको ढूंढने लगा। They were hiding under a flower pot. जो आंट्स जो हैं वो किसी फ्लावर पॉट के अंदर छुप गए थे। देखो बेटा इस पिक्चर में आप देख सकते हो आंट्स जो हैं वो फ्लावर पॉट के अंदर छुप गए हैं।
Go home Sunu Sunu the ants cried out. Ants जोर जोर से बोल रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, सुनु सुनु घर जाओ, आप अपने घर जाओ। Hurry hurry your mother mother will worry, कि जल्दी जाओ, आपकी मम्मा वरी यानी चिंता करेगी आपकी। क्यों चिंता करेगी? क्योंकि बाहर का जो एटमॉस्फेयर है वो पूरा डार्क हो गया है, लाइट यानी बिजली कड़क रही है, हवाएं चल रही हैं, तो ऐसे मौसम में अपने अपने घर पे रहना चाहिए। Sunu Sunu went to his mother where she sat under a stone near the well. अब सुनु सुनु जो है वो अपनी मम्मी के पास चला गया और उसकी मम्मी कहाँ पे बैठी है? एक स्टोन यानी पत्थर के नीचे, जो कहाँ पे है? वेल, वेल यानी कुआं, कुएं के पास में। Amma said Sunu Sunu there's a storm in the garden. वो बता रहा है कि मम्मी, अम्मा यानी मम्मी, अम्मा वहाँ पे क्या है, गार्डन में तो बहुत ज़्यादा तूफान जैसा आ गया है। I heard the wind blow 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 oh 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 oh. अब हवाएं कैसे चलती है? जब तेज़ हवाएं चलती है तब आवाज़ आती है ना बेटा, तो वैसी ही आवाज़ वो अपनी अम्मा को निकाल के सुना रहा है। Next line, I saw trees sway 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 shake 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 shake. अब ट्रीज जो हैं वो भी हिलते हैं, जब बहुत तेज़ हवा चलती है तब पेड़ भी हिलते हैं, तो उनके जो पत्ते होते हैं उनके ऊपर से आवाज़ आ रही है। Next, I saw lightning flash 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 जक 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 जक। अब उसने क्या देखा? लाइटनिंग यानी बिजली, फ्लैश फ्लैश, और कैसी आवाज़ आ रही है? जक जक जक, ऐसी आवाज़ आ रही है। ये कौन बता रहा है? स्नेल बता रहा है अपनी अम्मा यानी मम्मी को। Now next page, I heard thunder roll roll roll, गड़म गुड़ुम गड़म गुड़ुम। अब उसने थंडर यानी बाज, बादल जब आपस में गरजते हैं तब उसको थंडर बोलते हैं। तो कैसी आवाज़ आ रही थी? गड़म गुड़ुम गड़म गुड़ुम। I heard rain fall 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 सिस सिस्टा सिस्टा पिटा पिटा सिटा सिटा पिटा पिटा। अब बारिश की कैसी आवाज़ आ रही है? सिटा सिटा और पिटा पिटा। I heard water drip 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 Flip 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 flip. अब उसने पानी की कैसी आवाज़ सुनी जो बारिश की आवाज़ होती है? फ्लिप फ्लिप और drip drip. It was the biggest storm Suno Suno had ever been in. अब ऐसा वो क्यों इतनी डिटेल में अपनी मम्मा को बता रहा है? क्योंकि ऐसा पहली बार उसने तूफान देखा है और वो सारी बातें अपनी मम्मा को, अपनी अम्मा को बता रहा है। जैसे आप सब भी अपने मम्मा के साथ सब शेयर करते होंगे ना, इन द सेम मैनर उसी तरीके से सुनो सुनो इज ऑल्सो शेयरिंग, वो भी अपनी मम्मा को बता रहा है। ओ ओ शे शे जक जक गड़म गुड़ुम सिटा सिटा पिटा पिटा सिटा सिटा पिटा पिटा फ्लिप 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 फ्लिप। अब उसने सारी आवाज़ें जो हैं वो एक साथ निकाल के अपनी मम्मा को सुना दी। And do you know what, क्या आप जानते हो ये? Sunu Sunu didn't get well wet, वो गीला नहीं होया। Do you know why, क्या आप जानते हो क्यों? क्योंकि स्नेल्स जो हैं वो जो ये जो उनका बॉडी पार्ट है बेटा आप देख रहे हो, वो इसके अंदर अपने नेक को छुपा सकते हैं। इस ऐसे करने से सुनू सुनू जो है वो गीला, वेट यानी गीला नहीं हुआ। Now I am turning the page, page number 66. In this what you have to do, pictures are given and blanks are asked and also help box is given. Help box भी दी हुई है। आपको पिक्चर्स को देखना है, रीड करना है सेंटेंस और इन हेल्प बॉक्स में से आंसर ढूंढ के आंसर लिखना है। So let's start. The cat is jumping dash the wall. Cat जो है वो दीवार के ऊपर से जंप कर रही है, तो हम क्या लिखेंगे? Over. Next, the cat is dash the box. Cat किसके अंदर है बेटा? बॉक्स के अंदर। अंदर है ना, तो हम लिखेंगे in. Next, the cat is dash the door. अब देखो डोर के वो कहाँ है? पीछे है, जैसे हम छुपम छुपाई खेलते हैं, तो क्या आ जाएगा answer? Behind. Last is the cat is dash the suitcase. अब सूटकेस के वो ऊपर है, तो हम क्या लिखेंगे? On. Now again I am turning the page. This page what you have to do, आपको क्या करना है, आपको ये रेन, ट्री, Coat, ship, field, play, ये जो दिए हुए हैं और you can see dots are also given to you. आपको डॉट्स भी दिए हुए हैं। ये डॉट्स के ऊपर आपको गुड हैंड राइटिंग में लिखना है, बट कैसे, जैसे हमेशा मैं बोलती हूँ, बोल बोल के, read and write. Now our lesson is completed. जो आप ये वीडियो में आंसर्स देख रहे हैं बेटा, वो आपको इसी टेक्स्ट बुक में ही लिखने हैं। नोटबुक में जो लिखने हैं उसके पिक्स मैं आपको सेंड करूंगी। And I will also request the parents, मेरी पेरेंट्स से विनती है कि प्लीज़ अपने बच्चों को बोलिए कि रीड एंड राइट। जब भी वो लिखने बैठे तो बोल बोल के लिखने बैठे, इससे क्या होगा, उनकी रीडिंग प्लस राइटिंग दोनों इम्प्रूव हो जाएगी। I hope I am clear to you all. Thank you.